MINDSET, doctor Carol S Dweck द्वारा लिखी पुस्तक। सफलता का नया मनोविज्ञान, अपनी पूरी क्षमता को कैसे प्राप्त करें? व्यवसाय, परवरिश, शिक्षा, संबंध, दिमाग, शोध व्यवहार, अपने विलक्षण अध्ययन और दिलचस्प लेखन के ज़रिए ड्वेक दिखलाते हैं कि कैसे हमारी क्षमताओं पर हमारा विश्वास हमारे सीखने और जीवन में चुनाव को प्रभावित करता है। हम जिस रंग का चश्मा पहनते हैं, हमें दुनिया उसी रंग की दिखाई देती है। अपनी जगह बदल कर देखिए, हो सकता है जो आपको छह दिखाई देते हो वो न हो। किसी आदमी की सफलता उसके जीन और उसके आसपास का वातावरण पर निर्भर करता है। बहुत कमियाँ निकालते हैं हम दूसरों में अक्सर, बहुत कमियाँ निकालते हैं हम दूसरों में अक्सर, चलो एक मुलाकात खुद से भी कर लें। लक्ष्य को पाने की जिद है, दूर तक जाने की जिद है, मात न खाने की जिद है, हुनर दिखाने की जिद है, क्योंकि मुझे मुकाम वो चाहिए कि जिस दिन हारूं जीतने वालों से ज़्यादा चर्चे मेरी हार के हो। कहते हैं भेड़ों के झुंड का नेता शेर हो तो पूरा झुंड ही शेर हो जाता है, शेरों जैसा व्यवहार करता है। और शेरों के झुंड का नेता भेड़ को बना दिया जाता है तो सारे शेर भेड़ बन जाते हैं या न कि भीड़ का हिस्सा। ज़िंदगी में रिश्ते बनाने की कोशिश न करो, ज़िंदगी में रिश्ते बनाने की कोशिश न करो, कोशिश करो रिश्तों में ज़िंदगी बनी रहे। भूखा नहीं सोया कभी मजबूर बनकर, भूखा नहीं सोया कभी मजबूर बनकर, अपने सपने बेचकर खिलाया माँ बाप ने मजदूर बनकर। बदल रहा हूँ मैं अपने आप को, बदल रहा हूँ मैं अपने आप को, क्योंकि बदलाव लाने के लिए खुद को बदलना ज़रूरी है। माइंडसेट पुस्तक की मुख्य बातें और कहावतें आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर लिखें। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। हमेशा सकारात्मक सोचें, खुश रहें और अपने परिवार का ख्याल रखें। धन्यवाद।